हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Reet Exam Date Postponed होगी या नहीं होगी, इसके बारे में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों, आज सुबह की सबसे बड़ी मीडिया रिपोर्ट निकल कर आ रही है और उस मीडिया रिपोर्ट में बता दिया गया है कि जो रीट की एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन्ड होगी या नहीं होगी, इसके बारे में उस पर एकदम जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। और साथ ही दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं कि जो शिक्षा मंत्री को जैन समाज की तरफ से विज्ञापन सौंपा गया था, उनका इस पर क्या अपडेट आया है उसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। क्या शिक्षा मंत्री रीट की एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड करेंगे, अगर पोस्टपोन्ड करेंगे तो वो कब करेंगे, इसके बारे में भी हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। और साथ ही Reet Exam Date को लेकर उपेंद्र यादव ने क्या कहा है उसके बारे में भी हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। और आप सभी को पता है कि जो है जैन समाज की धरना प्रदर्शन दो दिन हो चुकी है, उन्होंने Reet Exam Date को पोस्टपोन्ड कराने के लिए धरना प्रदर्शन दो दिन से कर रहे हैं, पर राजस्थान सरकार का इस पर अभी तक कोई भी बयान नहीं आया है कि जो है रीट की एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगी या नहीं होगी। इसके बारे में अभी तक फाइनल जो है न्यूज़ निकल कर नहीं आई है, फाइनल नोटिस अभी तक नहीं जारी किया गया है। तो यहाँ की जो सूत्रों की माने जो अपडेट आ रही है, मीडिया रिपोर्ट आ रही है और जो मीडिया ने जो है शिक्षा मंत्री से पूछा है इसके बारे में, तो उनका क्या अपडेट है। और साथ ही उपेंद्र यादव ने Reet Exam Date को लेकर क्या कहा कि रीट की एग्ज़ाम 25 अप्रैल को होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, इसके बारे में हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे YouTube channel study zone के साथ। दोस्तों अभी तक आपने हमारा YouTube channel study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करना है ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही दोस्तों इस वीडियो को उस कैंडिडेट के पास ज़रूर शेयर करिएगा कि जो रीट की एग्ज़ाम पोस्टपोन कराना चाहते हैं या नहीं कराना चाहते हैं, उन तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि ये अपडेट उनको भी मिल पाए और वो जान पाए कि रीट की एग्ज़ाम डेट को लेकर अभी तक की जो क्या अपडेट है वो जान पाए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन के डब्बे में हमारी टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, आप वहाँ से ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि दोस्तों हर एक अपडेट आपको छोटी मोटी वीडियोस भी आपको उस पर मिलेगी और साथ में आपको नोटिफिकेशन ही मिल जाएगा कि रीट की एग्ज़ाम में पोस्टपोन्ड होने को लेकर क्या अभी तक की अपडेट आ रही है, उसके बारे में भी आपको अपडेट मिल जाएगा। और साथ ही दोस्तों आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सरकार की तरफ से पोल कराया गया था एक जो है ट्विटर पे कि आप हमें ये बताइए कि जो है रीट की एग्ज़ाम है उसे पोस्टपोन्ड होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो सरकार की तरफ से जो Reet Exam Date को पोस्टपोन्ड लेकर जो पोल कराया गया, उस पोल में लगभग 60% कैंडिडेट ऐसे थे जो चाहते थे कि रीट की एग्ज़ाम है वो जुलाई में होनी चाहिए और 40% जो कैंडिडेट है वो चाहते थे कि रीट की एग्ज़ाम है वो 25 अप्रैल को हरानी करानी चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों सरकार का जो फैसला है वो यहाँ पर बदल सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स की इस पर मांग आ रही है कि जो रीट की एग्ज़ाम है उसे पोस्टपोन कराना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों यह सर्वे करने के बाद हमने भी अपने चैनल पे कम्युनिटी टैब पर एक सर्वे कराया कि रीट की एग्ज़ाम क्या 25 अप्रैल को होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। लगभग 700 से 800 कैंडिडेट ने उस सर्वे में भाग लिया, उस पोल के अंदर भाग लिया। और आप अगर हमारे कम्युनिटी टैब में आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर काफ़ी कैंडिडेट ने जो चाहते हैं कि रीट की एग्ज़ाम पोस्टपोन होनी चाहिए, वहाँ पर वो सर्वे में वो भाग लेकर अपने राय दिए हैं और उनकी राय जो है कि रीट की एग्ज़ाम है वो जुलाई में होनी चाहिए, ना कि अप्रैल में होनी चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता देते हैं कि मीडिया रिपोर्ट क्या आ रही है उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो है मीडिया रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं और वो अपडेट भी आपको यहाँ पर हम बता देते हैं। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जी न्यूज़ की अभी की जो है सबसे बड़ी अपडेट आ रही है और इस पर यहाँ पर देख सकते हैं कि जयपुर के अंदर ये जो है निकाला गया है कि 25 अप्रैल को होने वाली रीट परीक्षा स्थगित करवाने को मांग को लेकर शहीद स्मारक पर दूसरे दिन तक धरना प्रदर्शन जारी रहा। यानी कि दोस्तों दो दिन हो चुके हैं और सरकार का रीट एग्जाम रीट की जो है परीक्षा को डेट को लेकर अभी तक कोई भी जो है फाइनल निर्णय नहीं आया, फाइनल डिसीजन नहीं आया है। तो यहाँ पर जो जैन समाज है उन्होंने जो जैन समाज समिति है उनकी तरफ से जो धरना प्रदर्शन किया जा रहा है और मांग को लेकर आज किया गया सतबुद्धि यज्ञ, यानी कि दोस्तों उन्होंने यज्ञ भी किया है इसके जो है अकॉर्डिंग कि जो रीट की एग्ज़ाम है उसे पोस्टपोन करनी चाहिए। और दोस्तों रीट की एग्ज़ाम उन्हें पोस्टपोन कराने के लिए उनके पास ठोस वजह भी है, क्योंकि आज तक महावीर जयंती में कोई भी एग्ज़ाम नहीं ली गई है। पर दोस्तों इस बार 2021 के अंदर रीट की एग्ज़ाम कैसे जो है महावीर जयंती के अंदर होनी चाहिए, उन्हें ये धर्म संकट लग रहा है और इसके अकॉर्डिंग वो चाहते हैं राजस्थान सरकार से कि रीट की एग्ज़ाम को आप डेट एक्सटेंड करिए। तो यहाँ पर दोस्तों उपेन्द्र यादव का भी इस पर जो है अपडेट आया, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने साफ-साफ यह कहा कि रीट की एग्ज़ाम 25 अप्रैल को होनी चाहिए। अगर दोस्तों उन्होंने पहले तो ये हामी कर दी कि रीट की जो एग्ज़ाम 25 अप्रैल को होनी चाहिए, पर दोस्तों उन्होंने कहा अगर सरकार इसके अकॉर्डिंग सोचती है कि जो रीट की एग्ज़ाम की जो है महावीर जयंती के अंदर पोस्टपोन्ड की जाती है तो यहाँ पर दोस्तों उसकी डेट को एक्सटेंड कर कर एक या दो दिन बढ़ाई जाएगी और एक या दो दिन के बाद जो है आपकी जो है 25 के बाद जो है 28 या 29 अप्रैल को कराई जा सकती है।
तो यहाँ पर दोस्तों जो जैन समाज है उनकी भी यही मांग है कि उन्होंने ये डेट एक्सटेंड नहीं किया है कि वो 25 अप्रैल के बाद जो है राजस्थान सरकार रीट की एग्ज़ाम कभी भी करा सकती है, उसके अकॉर्डिंग वो चाहती है। बस वो चाहते हैं कि जो रीट की एग्ज़ाम है वो 25 अप्रैल को ना है और इसको लेकर कैंडिडेट उनका पूरा समर्थन भी कर रहे हैं और काफ़ी सारे कैंडिडेट इसको लेकर चाहते हैं और काफ़ी ज़ोरों शोरों से जो है धरना प्रदर्शन किया जा रहा है Reet Exam Date Postponed को लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों उन सब की जो मांग है वो पूरी तरह से जायज़ है और इसको लेकर जो है हमारे अशोक गहलोत जी को इसके अकॉर्डिंग सोचना चाहिए और सोचना क्या चाहिए, उन्हें रीट की एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दी जाइए और डेट को एक्सटेंड करना चाहिए, क्योंकि हर एक जगह पर अगर आप पोल करा के भी देखते हैं तो ज़्यादातर कैंडिडेट जो है रीट की 25 तारीख को जो होने वाले हैं उनके खिलाफ है और उनकी यही बार बार राय है कि रीट की एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर कर उसकी डेट को एक्सटेंड करना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों राजस्थान सरकार इस पर जो है गंभीर फैसला लेने वाला है और लगभग एक से दो दिन के अंदर जो है आपकी रीट की एग्ज़ाम डेट भी आपके सामने आ जाएगी कि रीट की एग्ज़ाम डेट है वो 25 अप्रैल को होगी या नहीं होगी। यहाँ पर दोस्तों जब तक ये धरना प्रदर्शन रहने वाला है सकल जो है जैन सकल समाज की तरफ से कि जब तक सरकार का इस पर जो है फैसला नहीं आता है कि 25 अप्रैल को रीट की एग्ज़ाम नहीं होनी चाहिए, तभी वो है जो है धरना प्रदर्शन छोड़ेंगे, वरना वो धरना प्रदर्शन नहीं छोड़ने वाले हैं, ऐसी अपडेट आ रही है। तो यहाँ पर दोस्तों उसके अकॉर्डिंग जो है शिक्षा मंत्री को भी विज्ञापन सौंपा गया है और शिक्षा मंत्री ने जो है लाइव आकर यह कहा है कि इसके अकॉर्डिंग हम सोचेंगे और सोचने के बाद जो है हमारी जो लास्ट फैसला होगी वो हम आपके सामने रखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अभी तक उनके तरफ से कोई भी अपडेट नहीं आया है। जैसे ही उसके उनके तरफ से अगर अपडेट आती है Reet Exam Date को लेकर तो हम आप तक जरूर उस वीडियो को बनाकर शेयर करेंगे या जो उन्होंने लाइव अपडेट दिया है हम आप तक जरूर शेयर करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अपनी राय नीचे जरूर कमेंट कर कर बताएँ कि आपको क्या लगता है कि रीट की एग्ज़ाम 25 अप्रैल को होगी या नहीं होगी। अपने राय कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएंगे। अगर जैसे ही दोस्तों अगर और कोई भी अपडेट आती है तो हम आप तक वीडियो बनाकर ज़रूर शेयर करेंगे। ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे YouTube channel study zone से जुड़ सकते हैं, क्योंकि रीट की हर एक छोटी या बड़ी अपडेट सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर की जाती है। रीट की एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन्ड को लेकर जो है जैन समाज ने जो है संकल्प लिया है, वो, वो इसे पूरा करके ही रहेंगे, क्योंकि दोस्तों वो महावीर जयंती के दिन नहीं चाहते हैं कि रीट की एग्ज़ाम हो। वो अपनी जो है रीट की एग्ज़ाम को लेकर मांग कर रहे हैं। पर लास्ट फैसला राजस्थान सरकार का रहने वाला है कि राजस्थान सरकार इसके क्या सोचती है, क्या वो रीट की एग्ज़ाम को पोस्टपोन करेगी या नहीं करेगी। लगभग दोस्तों एक या दो दिन के अंदर जो है रीट की एग्ज़ाम को लेकर जो है अपडेट आपके सामने आ जाएगी कि रीट की एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगी या नहीं होगी। तो जैसे ही दोस्तों हर एक छोटी या बड़ी अपडेट हमारे सामने आती है तो हम आप तक जो है वो वीडियो बनाकर शेयर कर देते हैं। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है। पसंद आया है तो दोस्तों एक लाइक करके ज़रूर जाइए, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। इसलिए दोस्तों एक लाइक जरूर करके, एक लाइक से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने में। और दोस्तों अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आप वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, ज़रूर शेयर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जो भी आपको ग्रुप पसंद है उस ग्रुप के अंदर ज़रूर शेयर करिएगा। तो उम्मीद है कि जो दोस्तों हमारी भी यही राय है कि रीट की जो एग्ज़ाम है उसे पोस्टपोन्ड होना चाहिए और उसकी जो डेट है एक या दो दिन एक्सटेंड करनी चाहिए। तो यहाँ पर देखते हैं दोस्तों राजस्थान सरकार का अंतिम फैसला क्या रहता है, उसके अकॉर्डिंग आपको पता चलेगा कि रीट की एग्ज़ाम है वो 25 अप्रैल को होगी या नहीं होगी। तो फिर देखते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।